दोस्तों, इस पिक्चर में दिखाए गए ब्लाउज की डिज़ाइन आज हम बनाना सिखाएंगे। इससे पहले कि वीडियो शुरू करें, चैनल को आप लोग सब्सक्राइब कर लें और वीडियो को लाइक करें। आइए शुरू करते हैं।
Like, subscribe and press the bell icon for new updates.
Blouse को यदि अस्तर वाला है तो पहले अस्तर अटैच कर लें और गला हमारा लगभग साढ़े तीन इंच चौड़ा और पाँच इंच गहरा कटेगा। इसके बाद हम लोग जितनी डिज़ाइन बननी है इसमें तीन बॉक्स बनने हैं, तो लगभग दो दो इंची के बॉक्स रहेंगे, तो छः इंच हमें नीचे गहरा काटना है और डेढ़ इंच चौड़ा काट लेना है। तो ये बनने के बाद हमारे साढ़े तीन इंच का लूप दिखेंगे। जो लूप बनने हैं उनके लिए कपड़ा हमें लेना है, लगभग दो इंच चौड़ा लूप रहेगा तो पाँच इंच का चौड़ाई रहना है और पंद्रह इंच लंबा कपड़ा लेना है। इतना कपड़ा लेने के बाद इसको दो इंच के नाप करके दो इंच की पट्टी नुमा हमें सिल लेना है। देखिए, ब्लाउज का गला बनाने के लिए जो हमने पट्टी काटी थी उसी पट्टी को रख लेना है, कॉर्नर पर रखना है और लगभग दोनों तरफ से एक एक इंच कपड़ा छोड़ लेना है और इस निशान को लगा लेना है। जिस तरह से निशान लगा रहे लगा लेना है। अब ब्लाउज उठाना है मुझे। सबसे पहले जो नीचे का स्क्वायर कटा हुआ है इस स्क्वायर को सिलना है निशान पर रख करके इस तरीके से चाप भर के मार्जिन से सिलाई कर लेना है। जिस तरीके से हम बता रहे हैं आप भी इसी तरीके से बनाएं, आपका भी परफेक्ट ब्लाउज़ बनेगा। देखिए, इस तरीके से सिलाई कर लेनी है और एक्स्ट्रा मार्जिन को कट कर लेना है। लगभग एक इंची पीछे का मार्जिन रखना मुझे। कॉर्नर पर कट कट के लगा लीजिए। इस मार्जिन को केवल चाप भर ही मोड़ना है।
देखिए इस तरीके से चाप भर से ये आ जाएगा। तो हमें क्या करना है, जितना मार्जिन है उसके ऊपर इस तरीके से पकड़ लेना है और एक कगर की सिलाई ऊपर लगा देनी है और एक्स्ट्रा अंदर जो कपड़ा है अस्तर का उसको कट कर लेना है। इसी तरीके से तीनों साइड हमें कपड़े को मोड़ कर सिल लेना है और एक्स्ट्रा जो अस्तर है उसको काट देना है। देखिए कपड़ा हमारा कट चुका है और नीचे का स्क्वायर बनकर रेडी हो गया है। अब क्या करना है, इसके ऊपर भी गले में पट्टी लगानी है। उसके लिए अवरे अस्तर की पट्टी काट लेनी है। सामने में भी अवरे पट्टी काट करनी है, इसलिए पहले से ही हमें काट कर रखनी है बड़ी पट्टियाँ। दो छोटी सी पट्टियाँ हमें बैक के लिए काटनी है, लगभग चार से पाँच इंच की पट्टी हो। देखिए इस तरीके से रखकर यहाँ पर हमें अस्तर को अंदर की ओर मोड़ देना है। यहाँ पर भी चाप भर का मार्जिन लेते हुए सिल लेना है। बाकी अंदर जो एक्स्ट्रा कपड़ा मुड़ गया है उसको कट करके निकाल देना है। देखिए इस तरीके से हमारा पीस बन जाएगा। दूसरी साइड भी हमें इसी तरीके से सिलना है, अंदर की ओर मोड़ देना है पीस को और अस्तर को अवरेब रखकर हल्के हाथों से खींचकर इस तरीके से ऊपर की ओर सिलाई मार देनी है। दोस्तों क्या करना है कि अब जो हमने दो इंच का लूप बनाया है वो और इसको प्रेस से बैठा लेते हैं। देखिए दोस्तों प्रेस से हमने लूप को बैठा लिया और तीन भागों में काट लिया है और सुई से इस तरीके से किनारे को सिल लेना है दर्द डालते हुए और फंदा खिलाकर हमें टाकी को लगा देना है इस तरीके से। बीच सेंटर में हमारा बटन टक जाएगा तो जो ये तागे के निशान भी नहीं दिखेंगे। इसी तरीके से तीनों आपको बनाना है। बीच सेंटर लेना है और जिस तरीके से देखिए थोड़ी थोड़ी दूरी पर सुई को निकाल करके बीच सेंटर कर लेना है।
अच्छे से बैंड हमारा बन जाए। ये देखिए दोस्तों, ये दो दो इंच की पट्टी ली है मैंने। दो इंच में एक सूत कम है पट्टी और हमारा छः इंच का बॉक्स बना हुआ है, तो थोड़ी थोड़ी गैपिंग बीच में आएगी। देखिए तीनों पीस हमारे बनकर रेडी हो गए हैं। आइए इनको अटैच करते हैं। ऊपर से अटैच करना है और हमें एक अंदाज़ा लगाना है कि जो हमारी जो बैंड है ये बीचों बीच में आए। कगर बखिया से इसको फंसाते हुए चलना है। देखिए इस तरीके से रख लेना है। एक अंदाज़ा रखना है आपको कि ये बीच सेंटर में आना चाहिए। यदि आपको अंदाज़ा नहीं है तो आप इंच टेप से नाप करके भी बना सकते हैं। देखिए इस तरीके से तीनों को सेट कर लेना है। इस तरीके से बैंड को बनाना है और बीच सेंटर पर सिलाई करके कर लेनी है। देखिए कितनी आसान तरीके से हमारा बैक का डिज़ाइन बनकर रेडी हो गया है। इसी तरीके के और भी वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को आप लोग सब्सक्राइब कर लें। देखिए इस तरीके से कोई भी एक फैंसी बटन लेकर हमें तीनों पर रख के लगा देना है। तो दोस्तों ज़रूर से हमारे चैनल को आप लोग सब्सक्राइब करें और बने रहें हमारे चैनल पर। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।